हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। हमारे घर के रोज़ के काम अगर हम थोड़ा सा टिप्स के थ्रू करें फ्रेंड, काम एकदम आसान हो जाएगा और फ्रेंड अपने लिए भी समय बचा सकते हैं। ऐसे ही कुछ यूज़फुल टिप्स शेयर करेंगे फ्रेंड। तो चलिए टिप्स हम देख लेते हैं। जो टिप्स है फ्रेंड, यहाँ पर मैंने एक कटोरी में एक कप आटा लिया हुआ हूँ। फिर इसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल देंगे। जिस कप से मेजरमेंट करके आटा लिया हूँ उसी कप से मैं थोड़ा थोड़ा पानी देकर इस तरह से एक पतला सा बेट बैटर तैयार कर लेंगे। देखिए फ्रेंड, हमारा जो बैटर है ना तैयार हो गया। ये ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है और ज़्यादा पतला भी नहीं है। इस तरह से बैटर को तैयार करना होगा। फिर ये जो बैटर है ना इसको हम एक कप में इस तरह से डाल देंगे तो हमारा ना देने में बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा फ्रेंड। इसको हम क्या करेंगे, देखिए मैंने गैस के ऊपर एक फ्राई पैन चढ़ा दिया। फिर इसको इस तरह से पतला करके रोटी जैसा बना लेंगे। जितना पतला आप करोगे उतने ही खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसके ऊपर फ्रेंड थोड़ा सा चीनी इस तरह से डाल देंगे और एक चीज़ देंगे फ्रेंड, थोड़ा सा ऑयल दे देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और एक मिनट तक पका लेंगे। फिर इसको देखिए इस तरह से पलट देंगे। जो चीनी है ना, चीनी कैरामल हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगा। इस तरह से अगर फ्रेंड आप नाश्ता तैयार करेंगे तो बच्चा या बूढ़े सभी को बहुत ही पसंद आएगा। आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर आपके पास समय नहीं है, बच्चा भी रो रही है खाने के लिए, कुछ झटपट तैयार हो जाता है और बहुत ही हेल्दी भी है, खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरह से फ्रेंड मैंने जितने बैटर तैयार किए थे ना सबको इस तरह से बना लेंगे। अब बच्चे को टिफ़िन में भी दे सकते हैं फ्रेंड। इसके खाने के लिए कोई भी तरकारी की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। बहुत ही सॉफ्ट होती है और एक जो कैरामल है ना, एक क्रिस्पी भी होती है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है फ्रेंड। ज़रूर एक बार ट्राई करना इस तरह से, आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। अगला टिप्स हम देख लेते हैं। हमारे घर में जो इस तरह के तावा होते हैं ना रोटी करने के, कई बार देखा जाता है तावा जो है ना एकदम से जल जाता है है और इसको क्लीन करने के लिए फ्रेंड बहुत ही ज़्यादा समय लगता है। जो टिप्स शेयर करूंगी फ्रेंड, आप मिनटों में ही इसको क्लीन कर सकते हैं। हमारे घर में जो हार्पिक होते हैं ना, ये हार्पिक फ्रेंड कोई टॉयलेट में यूज़ नहीं करती हूँ फ्रेंड, ये मैं किचन पर ही यूज़ करती हूँ। थोड़ा सा हार्पिक इस तरह से रोटी करने के तावा के ऊपर छिड़क देंगे। फिर एक टूथब्रश की मदद से अच्छे करके लगा लेंगे पूरे तवा के ऊपर। फिर इसको एक मिनट के लिए ही रख देंगे। एक मिनट बाद फ्रेंड मैंने यहाँ पर ले लिया है एक पॉलीथीन। पॉलीथीन को इस तरह से हाथ में पहना लेंगे। एक रबर बैंड की मदद से इस तरह से इसको टाइट कर लेंगे। फिर क्या करेंगे फ्रेंड, मैंने यहाँ पर ले लिया हूँ एक जो दवाई का खाली पैकेट होता है ना, वही ले लिया हूँ। फिर क्या करेंगे फ्रेंड, जला हुआ तवा है ना, उसको इस तरह से एक मिनट के लिए रब कर लेंगे। इससे क्या होगा, हमारा जो तवा जला हुआ ना वो एकदम से क्लीन हो जाएगा। आप यहाँ पर जो हैंड ग्लव्स होता है ना, वो भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए एक मिनट के लिए इस तरह से अगर हम रब कर लेंगे तो हमारा तवा एकदम से क्लीन हो जाएगा, एक भी जला हुआ निशान नहीं रहेगा। फिर इसको क्या करेंगे फ्रेंड, देखिए साफ पानी से आपको क्लीन करके भी दिखा रही हूँ। देखिए हमारा जो तवा है ना एकदम से क्लीन हो गया। टिप्स अगर थोड़ा सा भी यूज़फुल लगे तो फ्रेंड ज़रूर अप्लाई करना। तो चलिए अगला टिप्स हम देख लेते हैं फ्रेंड। एक बर्तन में मैंने पानी लिया है थोड़ा सा। फिर इस पानी को क्या करेंगे फ्रेंड, कई बार देखा जाता है हमारे घर में बिजली नहीं रहते तो हम जो कपड़ा है ना उसको प्रेस करने की भी ज़रूरत है। तो हम क्या करेंगे, जो कपड़ा प्रेस करेंगे उस कपड़े को आप ये टिप्स अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड। एग्जाम्पल के लिए मैं दिखा रही हूँ, देखिए उस कपड़े को इस पानी में अच्छे तरीके से भिगो लेंगे। फिर जो बर्फ़ है ना, बर्फ़ को इस पानी में डाल देंगे। बर्फ़ देने से क्या होगा फ्रेंड, हमारा जो कपड़े में देखा जाता है ना सिलबट्टे आ जाते हैं, वो एकदम से चला जाएगा। और जो कपड़ा है ना, फिर इसको पानी से निकल कर पाँच मिनट बाद धूप में सुखा लेंगे। कपड़े को प्रेस करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा, एकदम देखने लगेगा जो कपड़ा जो है ना प्रेस किया हुआ है। छोटा सा टिप्स है फ्रेंड, लेकिन बहुत ही ज़्यादा यूजफुल टिप्स ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। अब जब भी कपड़े को पानी से निकालेंगे ना, इस तरह से निचोड़ना नहीं चाहिए। आप इसका जो पानी है ना, आप किसी में डोरी में रख दीजिए, एक्स्ट्रा पानी आसानी से चला जाएगा। तो ये टिप्स ज़रूर अप्लाई करना, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को भी काम आए। अगला टिप्स हम देख लेते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर गैस के ऊपर मैं लोहे के एक तावा चढ़ा दिए हूँ। फिर इस तावा पे ना एक चम्मच चाय पत्ती और एक चम्मच चीनी देकर अच्छे तरीके से इसको इस तरह से भून लेंगे। एक या दो सेकंड में ही हमारे जो चीनी है ना वो गलने लगा है। एक मिनट के लिए इस तरह से हम अच्छे तरीके से चीनी और चाय को देखिए भून कर लेंगे तो कलर जो है ना चाय का वो चेंज हो जाएगा। फिर क्या करेंगे फ्रेंड, एक कटोरी में मैंने दूध को अच्छे तरीके से गर्म करके ये जो चाय है ना, ये दूध में मिला लेंगे। ये जो चाय हम बना रही है फ्रेंड, ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है हमारे शरीर के लिए। कई बार देखा जाता है हमारा घुटने या हमारा कम, कमर दर्द करने लगता है। अगर आप इस तरह से लोहे वाले बर्तन में चाय बनाकर पिएंगे तो बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। ज़रूर ये टिप्स यूज़ करना फ्रेंड, क्योंकि लोहे का जो बेनिफिट है ना वो हमारा शरीर में चाय के माध्यम से जाएगा। तो चलिए अगला टिप्स हम देख लेते हैं फ्रेंड। यहाँ पर गैस के ऊपर एक प्रेशर कुकर में एक गिलास पानी डाल देंगे। फिर क्या करेंगे, इसका जो ढक्कन है ना इसको बंद कर देंगे। पाँच मिनट के लिए फ्रेंड गैस का फ्लेम हाई करके इसको गर्म कर लेंगे। पाँच मिनट बाद इसको बंद कर देंगे। इस प्रेशर कुकर को हम कैसे यूज़ करेंगे चलिए देख लेते हैं फ्रेंड। इस तरह का जो हमारा कपड़ा होता है ना, कोई भी कपड़ा या शर्ट, चूड़ीदार, कुर्ती कुछ भी हो, हम अगर उसको रेगुलर पहनते हो तो पहनने के बाद अगर हम क्लीन करते हैं रेगुलर ही, तो क्या होता है हमारा जो कुर्ती या कुछ भी कपड़ा हो ना उसका कलर भी ख़राब हो जाता है और कपड़ा ना एकदम से नष्ट हो जाता है। लेकिन फ्रेंड अगर हम रेगुलर उसको क्लीन नहीं करें तो बदबू भी आने लगता है और कपड़ा से बैक्टीरिया भी हो जाती है। तो इसको हम कैसे क्लीन कर सकते हैं बिना धोए ही, बिना पानी से ही आप इसको क्लीन कर सकते हैं। इसका जो बदबू है ना वो भी चला जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर एक छन्नी के ऊपर एक चम्मच बेकिंग सोडा लेकर इस तरह से जो कपड़ा है ना कपड़े के ऊपर छिड़क देंगे। छन्नी की मदद से काम करेंगे तो फ्रेंड हमारा जो कपड़ा है ना हर तरफ अच्छे तरीके से बेकिंग सोडा जो है ना वो आसानी से फैल जाएगा। आप एक काम हाथ से करते तो कहीं पर ज़्यादा या कहीं पर कम गिरते। बेकिंग सोडा फ्रेंड बदबू दूर करने में बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है और बैक्टीरिया भी ख़त्म करती है। इस तरह से अगर क्लीन करेंगे ना फ्रेंड, हमारा जो कपड़ा है ना एकदम से नए जैसा रहेगा। एक मिनट इस तरह से रहने के बाद फ्रेंड हाथ से इस तरह से बेकिंग सोडा जो है ना उसको क्लीन कर लेंगे। क्लीन करने के बाद फ्रेंड देखिएगा आपका जो कपड़ा है ना जिसके अंदर से पसीना का बदबू आ रही थी वो एकदम से क्लीन हो जाएगा, कोई भी बदबू भी नहीं रहेगा आपके कपड़े में। ये जो कपड़ा है ना फ्रेंड, हम बी, बिना बिजली की मदद से ही कैसे इस्त्री कर सकते हैं। देखिए हमारा जो प्रेशर कुकर पहले गरम किए थे ना पानी के साथ, वो प्रेशर कुकर इस तरह से जिस तरह से हम इस्त्री से प्रेस करते हैं हमारे कपड़े को, प्रेशर कुकर की मदद से भी इसको इस तरह से प्रेस कर लेंगे।
फ्रेंड, प्रेशर कुकर को अच्छे तरीके से पहले तो गर्म करना होगा, पहले ही बताया। आप इस तरह से करेंगे तो फ्रेंड आपका बिजली की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। और एक काम होगा फ्रेंड, कई बार देखा जाता है हमारे घर में बिजली चला जाता है तो हम बहुत ही ज़्यादा टेंशन में पड़ जाते हैं। तो आप इस तरह से भी जो कपड़ा है ना आपका आयरन कर सकते हैं फ्रेंड। अगर आप एक बार प्रेशर कुकर को अच्छे तरीके से गर्म कर लेगा तो 10 या 15 मिनट के लिए वो बहुत ही ज़्यादा गर्म रहता है। इस टाइम में आप पाँच या छः तो जो कपड़ा है ना इसको आसानी से आयरन व इस्त्री कर सकते हैं। देखिए कितना आसानी से हमारा जो कुर्ती है ना उसको हम इस तरह से आयरन हर किसी को ये टिप्स मैं करने नहीं बोल रही हूँ फ्रेंड, जिसके पास ये समस्या है या इलेक्ट्रिक नहीं है, बिजली नहीं है घर में, तो आप ये टिप्स अप्लाई कर सकते हैं।
किया हूँ।
हम देख लेते हैं फ्रेंड, हमारे घर में तो पीलो हम सभी लोग ही यूज़ करते हैं, लेकिन छोटे बच्चे हो तो फ्रेंड कई बार देखा जाता है सर्दियों में ना रात को नींद से बार-बार जाग जाता है, क्योंकि जो पीलो कवर है ना फ्रेंड वो हम कटन के ही यूज़ करते हैं, एकदम से ठंडा रहता है कटन का जो पीलो कवर। तो इसको हम कैसे यूज़ करें, जो पीलो कवर है ना एकदम से गर्म रहेगा, हमारा जो छोटे बच्चे हैं ना वो भी नहीं जगेगा रात में। इसके लिए फ्रेंड हमारे घर में इस तरह का जो पूरे पुराना स्वेटर होता है ना, देखिए स्वेटर को इस तरह से बिछा लेंगे, फिर इसके अंदर पीलो को इस तरह से डाल देंगे। स्वेटर को जो बोताम है ना, बोताम को इस तरह से लगा लेंगे फ्रेंड। फिर क्या करेंगे, देखिए जो नीचे वाला हिस्सा है ना इस तरह से पीलो के अंदर डाल देंगे। इस तरह से अगर हम पीलो कवर तैयार करेंगे एक स्वेटर से तो हमारा जो पीलो है ना एकदम से गर्म रहेगा फ्रेंड। हर छोटा बच्चा भी कभी भी सर्दी में नींद से नहीं जगेगा। छोटा टिप्स है फ्रेंड, ज़रूर अप्लाई करना और कमेंट करके बताना ये टिप्स आप लोगों को कैसा लगा। थोड़ा सा भी अच्छे लगे तो ज़रूर एक लाइक करना, मेरे चैनल पे नए हो तो मुझे ज़रूर सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना।